So hello everyone, welcome back to our YouTube channel Nursing Education. So guys, today I will discuss about RRB important जो RRB प्रीवियस ईयरली जो पेपर है उनके बारे में हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। और ये क्लास हमारी एट्थ रहेगी। प्रीवियसली यदि आपने सेवन क्लास नहीं देखी है तो हमारे यूट्यूब चैनल पर डली हुई है, वहाँ पर जाकर देख लें। रेलवे के जो पुराने पेपर्स हैं उनका डिस्कशन चल रहा है। यदि आप चाहते हैं दोस्तों रेलवे के पुराने पेपर की सभी पीडीएफ विथ आंसर की विथ रैशनल आप प्राप्त करना चाहते हैं और इसके साथ में जो रेलवे की इम्पोर्टेंट की पॉइंट Booklet यदि ये दोनों आप परचेज करना चाहते हैं तो हमारे जो Nursing Education की WhatsApp नंबर हम अभी देंगे, उसको मैसेज करके आप प्राप्त कर सकते हैं। मात्र 299, एक मोबाइल के रिचार्ज से कम प्राइस में आपको ये सारे कंटेंट मिलने वाले हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 9351609780 ये जो WhatsApp नंबर दे रखे हैं इस पर आप मैसेज करें, देन आपको जो है सारी इन्फॉर्मेशन आगे की बता दी जाएगी। RRB के ओल्ड पेपर और रेलवे इम्पोर्टेंट की पॉइंट Booklet बहुत बेहतरीन Booklet है, ये दोनों मात्र 299 के अंदर आपको मिल रहे हैं। एक अच्छा ऑफर्स है, आप प्राप्त कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए अभी आपको स्टार्ट करते हैं आज के सेशन का फर्स्ट क्वेश्चंस। क्या रहेगा, अपन सारे क्वेश्चंस के बारे में डील करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है the number of oscillation और vibration per second is called as. Number of oscillation and vibration per second, per second जो ऑसिलेशन एंड वाइब्रेशन होता है उसको हम क्या कहेंगे, वेवलेंथ कहेंगे या फ्रिक्वेंसी कहेंगे या सिलेंस नेस कहेंगे या एप्टीट्यूड कहेंगे, क्या कहेंगे इसको, फ्रिक्वेंसी कहते हैं। Option B is the right answer. ये RRB 2019 के पेपर का क्वेश्चन से पूछा गया था। सॉरी, एक क्वेश्चन और पीछे रह गया। The condition where a patient see a rope and fear it to be snake is called. मतलब पेशेंट को फील हो रहा है रोप लाइक लुक ए स्नेक, मतलब एक रस्सी पड़ी है और उसको वो क्लाइंट क्या समझ रहा है, सांप समझ रहा है। तो ये क्या है, क्या इल्यूजन है, हेलुसिनेशन है, डिल्यूजन है या डिपर्सनलाइजेशन है? तो मेरे दोस्तों आपको जीवन में एक चीज़ याद रखना, जब भी आपको दो चीज़ याद करना, एक रखना ऑब्जेक्ट प्रेजेंट होता है, दूसरे में ऑब्जेक्ट एब्सेंट होता है। यदि आपको इस जगह पूछता कि घोस्ट, मतलब आपको कहीं नज़र नहीं आ रहा है, ऑब्जेक्ट नहीं है, जैसे घोस्ट भूत, भूत कभी नहीं दिखता है, तो भूत नहीं है फिर भी आपको लगता है कि भूत है, it means object तो नहीं है बट आपको गलत परसेप्शन हुआ है, तो it means हेलुसिनेशन। बट आपको ऑब्जेक्ट पड़ा है और आप गलत महसूस कर रहे हैं, इट मीन्स क्या होगा? इल्यूजन। ऑप्शन दोस्तों हमारा C is the right answer. और डिल्यूजन क्या होता है? False, false, uh, fix belief that can not change, तो उसको हम क्या बोलेंगे? डिल्यूजन। मतलब किसी भी प्रकार का अपन कुछ भी कहें वो आगे वाला नहीं मानता है कि ये होता है तो होता है, ठीक है। तो ये होता है डिल्यूजन। इल्यूजन मैंने बा-, बता दिया कि आपको एक्सटर्नल स्टिमुलाई is present और एक्सटर्नल स्टिमुलाई एब्सेंट होती है या ऑब्जेक्ट एब्सेंट होता है हेलुसिनेशन के अंदर। तो आगे से मैं मानता हूं कि यदि आप लोगों ने ये क्वेश्चन समझ लिया तो ज़िंदगी में कभी भी इल्यूजन, हेलुसिनेशन और डेल्यूजन का क्वेश्चन आप कभी भी गलत नहीं करोगे। इसके बारे में कमेंट करके बताएं कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई या नहीं आ गई। क्लियर? एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, यदि ऑब्जेक्ट प्रेजेंट होता है या एक्सटर्नल स्टिमुलाई प्रेजेंट होता है और आप गलत महसूस कर रहे हैं उसको, तो वो होगा इल्यूजन। और कुछ भी नहीं है, आप घोस्ट, जैसे मैंने एग्जांपल दिया भूत का, तो भूत का एक्सटर्नल स्टिमुलाई प्रेजेंट नहीं होता है फिर भी आपको महसूस होता है, इट मीन्स क्या है? हेलुसिनेशन, आप गलत परसेप्शन कर रहे हो। क्लियर चीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हमारा क्वेश्चन रहेगा, the excessive vomiting during pregnancy deterioration the health of the mother is known as. बहुत ज़्यादा एक्सेसिव हो रही है, अधिक मात्रा में हो रही है, क्या हो रही है दोस्तों? वॉमिटिंग हो रही है। किसको? एक प्रेग्नेंट लेडीज़ को, मदर को। क्लियर चीज़। तो उसको हम क्या बोलेंगे? क्या प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन बोलेंगे? बिल्कुल नहीं बोलेंगे। प्री क्लाम्सिया बोलेंगे? नहीं बोलेंगे। अबॉर्शन बोलेंगे? इसको नहीं बोलेंगे। तो इसको क्या बोलेंगे दोस्त? इसको बोलेंगे हाइपरइमेसिस ग्रेविडम। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में डायरेक्ट पुटअप होते हैं। तो मैंने पहले भी कहा, कहा गया कि जो ओल्ड पेपर आप यदि च-, लेना चाहेंगे तो इसमें बहुत सारे कुछ कंटेंट आपको देखने को मिलने वाले हैं। क्लियर चीज़ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which is the thickest layer of uterus. Uterus की थिकेस्ट लेयर बता पूछा है दोस्तों, जो सबसे थिकेस्ट है वो कौन सी है? एंडोमेट्रियम, पेरीमेट्रियम, एक्सट्रोमेट्रियम या मायोमेट्रियम? तो ऑप्शन इज द डी हमारा राइट आंसर होगा। Myometrium is the thickest layer of the uterus. Option is D is the right answer. इसमें थोड़ा सा आपको सारी चीज़ें बता देते हैं कि the myometrium is the middle and thickest layer of the uterus wall. It is made up mostly of smooth muscle. जो स्मूथ मसल होती है उससे द्वारा बनी होती है और सबसे थिकेस्ट होती है। The perimetrium is outer layer. यदि आपको सीरियस लेयर या आउटर लेयर के बारे में पूछे तो क्या होती है? पेरीमेट्रियम होती है। The serous layer secrete a lubricant fluid that help to reduce friction. ये क्या करती है? सीरियस जो, अ, सीक्रेट करती है जिससे लुब्रिकेशन होता है और हेल्प करता है फ्रिक्शन, घर्षण होने से।
नेक्स्ट दोस्तों, the endometrium is the inner layer. आपको तीन क्वेश्चन यहाँ क्लियर हो गए। एंडोमेट्रियम सबसे इनर होती है, पेरीमेट्रियम आउटर होती है और थिकेस्ट और मिडल होती है जो मायोमेट्रियम होती है। It shed during menstrual period. जो मेंस्ट्रुअल पीरियड के दौरान शेड मतलब झड़ती है वो है एंडोमेट्रियम। क्लियर। ये एंडोमेट्रियम वापस से रीजनरेट होती है, वापस से मेंस्ट्रुअल पीरियड के दौरान शेड होती है। तो इस तरीके से जो प्रोसेस चलता रहता है मेंस्ट्रुअल साइकिल या मेंस्ट्रुअल पीरियड के दौरान, तो वो है कौन सी इंपॉर्टेंट है, वो एंडोमेट्रियम जो आपका होती है वही यहाँ पर शेड ऑफ होती है। क्लियर। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा which is a intervention for a patient with chronic obstructive pulmonary disease. एक इंटरवेंशन करना है जो पेशेंट है COPD, chronic obstructive pulmonary disease. Option आपके सामने है, क्या उसको हम क्रॉनिक स्टेरॉइड थेरेपी देंगे? बिल्कुल नहीं देंगे। हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट देंगे? नहीं। हाई फ्लो ऑक्सीजन देंगे? नहीं। पर्स्ड लिप ब्रीथिंग, ये जो पर्स्ड लिप ब्रीथिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, फाइव स्टार लगा देना। ये बहुत बार हर एक एग्जाम में पूछा जाता है कि आपको सीओपीडी का कहीं नाम आए तो पर्स्ड लिप ब्रीथिंग है जो जो आपको होठों के द्वारा धीरे धीरे श्वास लेना होता है। ये एक टेक्निक होती है जो कि सीओपीडी के क्लाइंट के पेशेंट के अंदर करवाई जाती है ताकि उसको हेल्प मिल सके इजीली से। क्लियर चीज़ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। Which one of the following is a intradermal test. निम्न में से कौन सा इंट्राडर्मल टेस्ट है? ये क्वेश्चंस आपके लिए छोड़ता हूं दोस्तों, आप इस क्वेश्चंस का मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये क्या है दोस्तों, ये क्वेश्चन आपको होम वर्क के तौर पर छोड़ रहा हूं। अब देखता हूं आप लोगों के कितने क्या रेस्पॉन्स आते हैं इस क्वेश्चंस के रिगार्डिंग। ऑप्शन एम टी टेस्ट है, एल एन टेस्ट है, टर्निक्यूट टेस्ट है, ऑल ऑफ the above. देखते हैं कितने कितने स्टूडेंट इसको राइट आंसर बताते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन हमारा रहेगा which one of the following is used record the labour event. जब आप जो लेबर इवेंट है उसके दौरान कौन सा रिकॉर्ड हम यूज करते हैं? क्या सेल्वर मान असेसमेंट करेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। Fetoscope no, partograph yes, Apgar no. यहाँ लेबर का पूछा है, बच्चे की कंडीशन की बात की बात है, लेबर के दौरान हम किसको मेंटेन करते हैं? Option D is the right answer, partograph हम लेके चलते हैं ताकि मदर के अंदर किसी भी प्रकार की कोई अब नॉर्मल कंडीशंस आ रही है तो उसमें क्लियर चीज़ मेंशन हो जाती है कि ये जो आपका लेबर है डिले हो रहा है या जल्दी हो रहा है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की और मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the protective membrane covering the brain and spinal cord. जो हमारा ब्रेन है और स्पाइनल कॉर्ड है इसको सुरक्षित रखती है, प्रोटेक्ट रखती है, वो कौन सी लेयर है? पेरिटोनियम नहीं होगा, पेरिकार्डियम नहीं होगा, प्लूरा नहीं होगा, तो क्या होगा? मेनिजेज। मेनिजेज कौन सा दोस्तों? Meninges is the right answer, option B is the right answer. आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चंस आप कभी कभार गलत करके आते हैं, फिर कहते हैं कि हमें आते हुए भी गलत कर दिया, तो आप समझते नहीं हो, क्वेश्चंस को सही से पढ़ते नहीं हो, इसलिए आपके क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चंस रहेगा हमारा, वो क्वेश्चंस है the process of altering the state of consciousness induced by conditioning and skilled use suggestion is known as. तो ये होता है दोस्तों, क्या होता है? हाइप्नोसिस होता है, एवर्जन होता है, कॉग्निटिव होता है, रिलैक्सेशन थेरेपी होता है। ये हाइप्नोसिस होता है दोस्तों। ऑप्शन हमारा जो है सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। Next question, a brief description of an observed behaviour और इंसिडेंट is known as. एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन है जो कि ऑब्जर्व होता है बिहेवियर और इंसिडेंट्स के साथ में, तो उसको क्या बोलेंगे, कौन सा रिकॉर्ड होता है, वो होता है दोस्तों एनेक्डोटल, एनेक्डोटल जो रिकॉर्ड है हमारा ऑप्शन ए है वो यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर हो जाता है, बाकी जो खोटे जवाब है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है inability to verbally describe one's emotionally feeling. जो इमोशनली फीलिंग है वो डिस्क्राइब जो वर्बली है इनेबल मतलब नहीं कर पाता है, वो उसको बोलेंगे एलेक्सथेमिया। ऑप्शन क्या दोस्तों, C is the right answer. Inability to verbally describe one's emotionally feeling, तो उसको बोलेंगे एलेक्सथेमिया। ऑप्शन है दोस्तों वो हमारा सी है, वो यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। अब नेक्स्ट पूछा है दोस्तों जो ट्राइसोमी 18 है वो किसकी होती है, वो होती है दोस्तों यहाँ पर एडवर्ड सिंड्रोम। ऑप्शन है वो सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आज के क्लास में हमने इतने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए, नेक्स्ट क्लास में और भी क्वेश्चंस डील करेंगे। हमारी क्लास कैसी लगती है आपको, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ। आप WhatsApp के थ्रू हमारे सारे पीडीएफ जो ओल्ड पेपर के हैं विद आंसर की, विद रैशनल और इम्पोर्टेंट की पॉइंट Booklet दोनों परचेज करना चाहते हैं तो इसका मोबाइल नंबर WhatsApp का हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया है, तो ज़रूर वहां जाके परचेज कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.